इस वीडियो में हम बात करेंगे माउथ हलसर के बारे में किन कारणों की वज़े से हमें ये होता है इसमें क्या लक्षन होते हैं और डॉक्टर्स आपको माउथ हलसर में क्या ट्रीटमेंट देते हैं हेलो फ्रेंड सोनम क्लिनिक में आप सभी का स्वागते मैं हूँ डर्टर आईशा तो चलिए जानते हैं माउथ हलसर के बारे में माउथ हलसर को हम बायलोजिकल भाषा में चलिए जानते हैं कि किन कारणों की वज़े से आपको माउथ हलसर होता है जब भी आपकी mucos membrane में किसी तरह की चोट लग जाती है या आपके दान से कट जाती है तब आपको mouth ulcer हो सकता है जब भी आपकी body में vitamin D या B12 की कमी होती है या आपकी body में किसी भी तरह का कोई viral infection या bacterial infection होता है जब भी आपका पेट साफ नहीं होता, GIT से related कोई problem होती है या आपकी body में जब भी किसी प्रकार का कोई hormonal changes होता है तो आपको mouth ulcer हो सकता है इसमें आपको गले में बहुत ज़ादा दर्द, सूजन वच्छाले रह सकते हैं तो चलिए आप जानते हैं कि doctors आपको mouth ulcer में क्या treatment देते हैं तो doctors आपको set of medicines देते हैं इसमें जिसमें से antibiotics होती हैं दर्द, सूजन को कम करने की दवाईया होती हैं vitamin B और D के कुछ supplements होते हैं साथ में कुछ steroids होते हैं तो सबसे पहले हम antibiotics देखेंगे तो इसमें आपको दो तरह की antibiotics दे जाती हैं क्योंकि azithromycin आपके upper respiratory tract में जितना भी infection होता है उसके लिए बहुत अच्छा काम करती हैं और metrogil आपके पेट में infection को ठीक करती हैं azithromycin दिन में एक बार metrogil 200 mg दिन में तीन बार यानि सुबह दोपहर शाम दर्दोसूजन को कम करने की मेरी सबसे फेवरिट दवाई है जिरो डॉल SP इसको दिन में तीन बार दिया जाता है सुबह दोपहर शाम साथ में steroid जो की visoline 5 mg आता है इसको दिन में दो बार या आपको लगेगी जाधा infection है तो दिन में तीन बार आपको यह दिया जाता है आप हम बात करेंगे वाइटमिन सप्लीमेंट की जिनकी वज़े से आपको यह होता है तो बीकोसूल जिसमें B complex होता है और वाइटमिन C भी होता है तो आप यह डॉक्टर्स आपको देते हैं दिन में तीन बार साथ में शेल कॉल 500 यह आपको OD दिया जाता है यानि दिन में एक बार ये दोनों vitamin supplement जब आप consume करेंगे तो अपने आप आपकी immunity बढ़ेगी और साथ में जो भी infection है उससे आपको fight करने में यह बहुत जादा support करेगा तो चलिए एक बार set of combinations फिर से देख लेते हैं अब हम बात क करेंगे ग्यान of the video के बारे में कि ऐसी क्या चीज़े हैं जिनसे आप mouth ulcer को prevent कर सकते हैं या आपको हो गया है तो आप जल्दी recover कर सकते हैं सबसे पहले तो आप नमक पानी से गरारे करें और जूस यानि खटी चीजों का सेवन जादा करें जिससे कि आपके vitamin C की जो कमी है व अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें